हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Mithun study centre में और मैं हूं मिथुन रॉय। तो आज हम लोग इस वीडियो में कुल साइंस का 80 objective questions करेंगे। यह न्यू मॉडल पेपर पर आधारित है, जैसा कि आप सभी खंड ब देख सकते हो। इस वीडियो में एक से लेकर अस्सी तक प्रश्न है, जिसमें आपको 40 प्रश्न का सही उत्तर देना है। तो चलिए हम लोग इस क्लास को शुरू करते हैं। तो चलिए हमारा पहला सवाल देखिए क्या है, ध्यान से आप लोग देखना क्या है, ध्यान से आप लोग देखिए और इसका जवाब जितना संभव हो सके आप कमेंट में बताइए। तो देखिए पहला सवाल है, किस दर्पण का फोकस दूरी ऋणात्मक लिया जाता है? किस दर्पण का फोकस दूरी ऋणात्मक लिया जाता है? तो आपको याद रखना है क्या, उत्तल दर्पण का फोकस दूरी जो होता है वह हमेशा ऋणात्मक होता है, यानी कि राइट आंसर हमारा सी होगा। तो अगला सवाल देखिए दो नंबर, दर्पण की फोकस दूरी एफ और वक्रता त्रिज्या आर में क्या संबंध है? मतलब है क्या, फोकस दूरी की फोकस दूरी सूचित किया जाता है एफ से और वक्रता त्रिज्या किया जाता है सूचित आर से, तो इसमें संबंध क्या होगा, यानी इसका सूत्र क्या निकलेगा? तो आपको याद रखना है क्या, बी यानी कि एफ बराबर हम लिख भी दे रहे हैं, एफ बराबर जो हमारा होगा आर बटे टू, यही हमारा सूत्र सूत्र होता है दर्पण का। तो चलिए इसी प्रकार से आप सभी कमेंट में आंसर बताइए। मैं आप सभी का कुछ नाम ले लेता हूं, जो जो डेली लाइव क्लास जुड़ते हैं मैं उन्हीं का लूँगा, इसके अलावा और किसी का नाम नहीं लूँगा। तो सबसे पहले मैं लेता हूं, देखिए शुभम कुमार जुड़ गए हैं लाइव क्लास में, हर्षित यादव, सन्नी कुमार, गौरव कुमार, रामू राज, अरविंद कुमार, ललिता कुमारी, अर्चना कुमारी, पिंकी कुमारी, प्रकाश, रोहित, ओम बाबू और नूर अहमद आलम और इनका क्या नाम है लाहुर कुमार, ये डेली लाइव क्लास करते हैं, विनय कुमार और प्रिंस कुमार, अभय कुमार, अभी पाल और क्या नाम है आयशा कुमारी। तो आप सभी इसी प्रकार से जुड़िए, हम नाम ले लिए हैं, अब दोबारा नहीं लेंगे क्योंकि आप सभी पहले ही बोलते थे कि सर मेरा नाम लिया कीजिए वीडियो में। तो आप सभी क्वेश्चन को देखिए और संभवतः अनुसार आंसर बताइए। तीन नंबर सवाल देखिए, समान दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी क्या है? यानी सामान्य आंख के लिए किसी भी प्रकार का आंख में रोग ना हो उसके लिए किस प्रकार का हमें कितना सेंटीमीटर रहना चाहिए मीटर दृष्टि दोष के लिए, वही हमसे पूछ रहा है। तो आप लोगों को याद रखना है क्या, तो याद रखना है आप लोगों को सी यानी कि 25 मीटर। क्या तो सी 25 मीटर नहीं होगा, आपको याद रखना है क्या 25 सेंटीमीटर सामान्य दृष्टि दोष के लिए न्यूनतम सेंटीमीटर होती है। तो चलिए अगला सवाल को देखिए। हमारा अगला सवाल जो है 4 नंबर है। ध्यान से आप लोग देखिए और संभवतः अनुसार कमेंट कीजिए। मैं पहले ही बोलता हूँ, जितना आप लोग कमेंट कीजिएगा उतना आपका माइंड जो है वह क्वेश्चन पर फोकस होगा और आपको याद होगा। मैं बार बार एक ही बात बोलता हूँ। तो चलिए सवाल देखिए, श्वेत प्रकाश का कौन सा रंग वर्ण यानी रंग किसकी किस किसी प्रिज्म से गुजरने पर सबसे कम झुकता है, यानी कि उस पर जो हमारा प्रिज्म है उसमें सबसे कम कौन सा रंग का झुका है। प्रिज्म इस प्रकार से होता है और इस प्रकार से सभी रंग जाते हैं, इसमें सबसे कम कौन सा झुकता है, यानी सबसे ऊपर जो है वह कौन सा रंग होता है। तो आपको याद रखना है क्या, तो याद रखना है लाल, लाल होगा ना, तो आपको याद रखना है लाल जो है इसका सबसे कम रंग नीचा झुकता है। और सबसे अधिक बोले, सबसे कम पूछ रहा है ना हमको, तो सबसे कम इसका होगा और सबसे अधिक पूछे तो नीला का, ठीक है। तो चलिए अगला सवाल को देखिए आप लोग। देखिए हमारा 5 नंबर है, मानव आंख की रेटिना पर बनाई गई छवि क्या होती है। मानव आंख की रेटिना द्वारा बनाई गई छवि जो होती है वह किस प्रकार की होती है, तो आपको याद रखना है वास्तविक एवं उल्टा, वास्तविक एवं उल्टा यानी कि राइट आंसर हमारा बी होगा। तो चलिए अगला सवाल को देखिए। <coughs> मुझे खोखी हो रहा है, <coughs> ठीक है ना, <coughs> क्या हो गया। चलो छठा नंबर सवाल को देखिए। देखिए छठा नंबर क्या है, आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है किसके कारण, बताइए। आकाश का रंग जो है नीला किस रंग के कारण किसके कारण प्रतीत होता है, तो आपको याद रखना है क्या, प्रकाश के परिवर्तन के कारण, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण ही आकाश का रंग नीला दिखता है। तो चलिए अगला सवाल को देखिए, हमारा 7 नंबर होगा। देखिए 7 नंबर, ध्यान से देखिए आप लोग, ध्यान से देखना तभी आप लोग समझोगे, वीडियो को छोड़कर जाइएगा तो उसमें आप ही का हानि है। किस दर्पण से वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है, किस दर्पण से वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है, तो आप लोगों को याद रखना है अवतल दर्पण में हमेशा वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है, यानी राइट आंसर हमारा बी होगा। तो अगला सवाल को देखिए 8 नंबर, निम्नलिखित में से कौन से लेंस निकट दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए उपयोग किया जाता है, तो आपको याद रखना है क्या, तो क्या याद रखना है कमेंट कीजिए। तो याद रखना है अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए, राइट आंसर हमारा सी होगा। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है यह सभी, आप लोग वीडियो को छोड़ के जाइएगा तो आपको बाद में पछताना पड़ेगा, क्योंकि यह काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल बनता है हमारा। तो देखिए, निम्नलिखित में से कौन उपकरण विद्युत धारा की उपस्थिति दर्शाता है? बताइए निम्नलिखित में से कौन उपकरण है जो विद्युत धारा की उपस्थिति को दर्शाता है? तो आपको याद रखना है क्या, तो गैल्वोन, गैल्वेमीटर, गैल्वेनोमीटर यानी कि राइट आंसर हमारा ए होगा। तो अगला सवाल को देखिए, हमारा दस नंबर होगा, दाएं हाथ के अंगूठे के नियम के अनुसार किसने प्रद-, प्र-, प्रतिपादित किया था? यानी दाएं हाथ का जो अंगूठा है वह किस नियम, किस नियम को किसने प्रतिपादित किया था, कौन किया था इस नियम को प्रतिपादित यानी दर्शाया था? तो आपको क्या याद रखना है, क्या याद रखना है? तो कमेंट कीजिए फास्ट। तो याद रखना है मैक्सवेल, मैक्सवेल ने ही दर्शाया था दाएं हस्त यानी दाएं अंगूठे के नियम को। चलिए हमारा अगला सवाल होगा ग्यारह नंबर। देखिए ध्यान से, विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है? विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है? तो आपको विभवांतर का एसआई मात्रक पूछे तो याद रखना है वोल्ट, वोल्ट ही हमारा होता है, यानी राइट आंसर हमारा ए होगा। तो अगला सवाल को देखिए, अगला सवाल हमारा बारह नंबर होगा। तो ध्यान से आप लोग देखिए, कमेंट करते रहिए, आपको वीडियो को छोड़ के जाना नहीं है। निम्नलिखित में किस संयोजन द्वारा प्रतिरोध का मान बढ़ता है? निम्नलिखित में से किस संयोजन द्वारा प्रतिरोध का मान बढ़ता है? तो आप लोगों को क्या याद रखना है? याद रखना है श्रेणीक्रम, श्रेणीक्रम। बहुत अच्छे दोस्तों, आप सभी इसी प्रकार से जवाब दो। शुभम कुमार, हर्षित यादव, सन्नी कुमार, अरविंद कुमार, ललिता कुमारी, अर्चना कुमारी और क्या नाम आयशा कुमार, अभिपाल और, और क्या नाम है लाहौर कुमार, इसी प्रकार से कमेंट कीजिए। तो चलिए अगला सवाल को देखिए, चुंबकीय बल रेखा की प्रकृति क्या होती है? चुंबकीय बल रेखा की प्रकृति क्या होती है? तो आपको याद रखना है काल्पनिक होता है, यानी सबसे बड़ा होता है। चलिए अगला सवाल को देखिए, अगला सवाल काफी महत्वपूर्ण बनता है। अगला सवाल देखिए ध्यान से आंसर बताइए, एक किलो वाट घंटा जो है वह किसके बराबर होता है? एक किलो वाट घंटा किसके बराबर होता है? तो आपको क्या याद रखना है? तो याद जो रखना है ना, वो याद रखना है तीन पॉइंट सिक्स गुना दस पर पावर सिक्स जूल, यानी कि तीन दशमलव छः गुना दस पे पावर छः जूल आपको याद रखना है। तो चलिए हमारा राइट आंसर सी होगा। पंद्रह नंबर सवाल देखिए, अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत क्या है? अनवीकरणीय ऊर्जा का जो स्रोत है वह क्या होता है? तो आपको याद रखना है क्या? तो याद रखना है सौर ऊर्जा, सौर ऊर्जा यानी राइट आंसर हमारा बी होगा। तो चलिए अगला सवाल को देखते हैं। हमारा अगला सवाल जो होगा वो ये है, तो हम इसको थोड़ा जूमिंग कर लेते हैं ताकि आप लोगों को किसी भी प्रकार का दिक्कत ना हो। तो चलिए अगला सवाल को देखिए। हमारा सवाल जो है, कौन सा लेंस अपसारी लेंस भी कहा जाता है? कौन सा लेंस है जिसे हम लोग अपसारी लेंस भी कहते हैं? तो आप लोगों को पता होगा, क्या पता होगा? तो अवतल लेंस को ही अपसारी लेंस कहा जाता है। राइट आंसर हमारा ए होगा। अगला सवाल देखिए, प्रकाश का प्राथमिक वर्ण यानी रंग कौन है? प्रकाश का पहला जो रंग होता है वह कौन है? तो आप लोगों को याद क्या रखना होगा? तो याद जो रखना है ना, उपरोक्त सभी होगा, लाल भी, हरा भी, नीला भी, सभी होता है। प्रकाश में सात रंग होते हैं, यानी उपरोक्त सभी हमारा राइट आंसर होगा। तो अगला सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से कौन नेत्र का रंगहीन भाग होता है? यानी कि इनमें से कौन सा रंग है जो नेत्र का रंगहीन भाग होता है? तो आपको क्या याद रखना है? तो याद रखना है क्या आई सी आइरिस, ठीक है, आइरिस यानी राइट आंसर हमारा डी होगा। तो चलिए अगला सवाल को देखते हैं। हमारा 19 नंबर सवाल है, काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल। एक पीएच किसके बराबर होता है? एक पीएच जो है वह किसके बराबर होगा? तो आप लोगों को जो याद रखना है ब्रदर, क्या याद रखना है, कमेंट कीजिए फास्ट। तो याद रखना है 746 वाट, याद रखना है 700 कितना, तो 746 वाट आप लोगों को याद रखना है, राइट आंसर ए होगा। हम लोग थोड़ा धीरे वीडियो कर रहे हैं ताकि आप सब कमेंट कीजिए, कमेंट करते जाइए। देखिए विशालक शीशा यानी विशालक शीशा का ही दूसरा नाम जो है मैग्नीफाइंग ग्लास होता है, तो वह कौन है इनमें से? तो आप लोगों को जो याद रखना है वो क्या याद रखना होगा? तो याद रखना है बी यानी कि उत्तल लेंस होता है विशालक शीशा यानी मैग्नीफाइंग। तो अगला सवाल को देखिए, जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण क्या कहलाएगी? तो आपको याद रखना है जो ना, वो याद रखना है इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन ही है जो विद्युत धारा को प्रवाहित करता है और गतिशील कण निकालता है, यानी राइट आंसर हमारा डी होगा। तो चलिए अगला सवाल को देखिए, 22 नंबर सवाल है, काफी महत्वपूर्ण सवाल है। एम्पियर का मात्रक क्या है? एम्पियर का जो मात्रक है वह क्या होगा? तो आपको याद रखना है एम्पियर का मात्रक जो हमारा होता है वह आवेश होता है, आवेश यानी राइट आंसर जो हमारा होगा वह बी होगा। तो अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में कौन सा मात्रक वाट यानी वाट को डब्ल्यू से सूचित किया जाता है, वाट के बराबर होगा, तो क्या होगा? तो आपको जो याद रखना है ना वह ए यानी कि जे बटे एस यानी जे बटे एस, ठीक है ना, इस प्रकार से लिखा जाता है जे बटे एस। आपको लिखना है वाट बराबर पूछे तो जे बटे जूल बटे सेकेंड होता है, ठीक है, जूल बटे सेकेंड। तो अगला सवाल को देखिए, विद्युत धारा का मात्रक क्या है? विद्युत धारा का मात्रक जो इनमें से है वह क्या होगा? तो आप लोगों को जो याद रखना है एम्पियर होता है, विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर, राइट आंसर हमारा ए होगा। तो अगला सवाल को देखिए, 25 नंबर काफी महत्वपूर्ण सवाल है।
ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन है? ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन इनमें से है? तो कौन होगा? जल्दी से 25 का राइट आंसर आप लोग बताइए। तो आप लोगों को जो याद रखना है ना वो है C O two. C O two gas जो है वह ग्लोबल वार्मिंग गैस के लिए उत्तरदायी है, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड। तो अगला सवाल को देखिए, शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो आपको याद रखना है उपचयन, उपचयन यानी राइट आंसर ए होगा। तो अगला सवाल देखिए, काली कली चूना, कली चूना पर जब जल डाला जाता है तब अभिक्रिया कैसी होती है? यानी काला चूना जो होता है उस पर जब जल हम डालेंगे तो उसमें किस प्रकार की अभिक्रिया होगी? तो आपको याद रखना है क्या? तो याद रखना है ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होगी, यानी राइट आंसर हमारा बी होगा। तो चलिए अगला सवाल को देखिए, अट्ठाईस नंबर हमारा सवाल होगा। अट्ठाईस नंबर सवाल देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक क्रियाशील धातु है? बताइए निम्नलिखित में से कौन सबसे अधिक क्रियाशील धातु है? तो आप लोगों को याद रखना है क्या, तो डी यानी कि आर्गन। आर्गन जो है वह सबसे अधिक क्रियाशील धातु होता है, तो आपको याद रखना है। अगला सवाल देखिए, चूना जल का रासायनिक सूत्र क्या होगा? चूना जल का रासायनिक सूत्र क्या होगा? तो आपको याद रखना है, यह सवाल काफ़ी महत्वपूर्ण बनता है हमारा, ये सभी पूछता है सवाल। तो आपको इसका राइट आंसर जो याद रखना है ना वह क्या होगा? तो C A bracket O H two, ये इस प्रकार से आपको याद रखना है, सी ए ब्रैकेट में ओ एच, यह इस प्रकार से टू, यही सूत्र हमारा बनता है चूना जल का। तो अगला सवाल देखिए, अगला सवाल देखिए और आंसर आप सभी फास्ट कीजिए। हमारा तीस नंबर सवाल होगा। देखिए, जब विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है तो पीएच मान क्या होगा? जब लाल लिटमस पत्र को नीला करेगा तो पीएच मान क्या होगा, यही हमसे पूछा जा रहा है। तो आपको याद रखना है क्या, तो पहला मान जो होगा यह ग्यारह होगा लाल लिटमस पत्र का, और नीला लिटमस पत्र का जो मान होगा वह हमारा बन जाएगा दस, यानी कि ग्यारह तथा दस दोनों आंसर होगा। तो देखिए दिया है कहाँ, हमारा डी में जो दिया है ए और बी दोनों राइट आंसर हो जाएगा, तो याद रखना है आपको। और देखिए इकतीस नंबर सवाल, एल्को एल्काइन में कार्ब, कार्बन, कार्बन के बीच कितने सहसंयोजक हो, बंधन होते हैं? एल्काइन का सूत्र आपको याद होगा, क्या होता है? एल के एल्काइन, एल्काइन का होता है सी यू, और क्या होता है आप सभी कमेंट कीजिए। तो एल्काइन का सूत्र हम देखते हैं, एल्केन एल्काइन एल्काइन का, इस पर हम एक वीडियो भी बना चुके हैं, आप सभी कमेंट कर देना, ठीक है, इसका सूत्र और इसका वीडियो भी हम लोग ग्रुप में डालेंगे, आप सभी देख लेना।
काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है, हटा के सटा के शॉर्ट ट्रिक आप सभी याद कर लोगे, ठीक है। तो आप बताइए इसका आंसर, एल्काइन में कार्बन कार्बन के बीच कितने सहसंयोजक बंधन होते हैं? तो आपको याद रखना है कुल तीन सहसंयोजक बंधन होते हैं। राइट आंसर हमारा सी होगा। तो चलिए अगला सवाल को देख लेते हैं। हमारा अगला सवाल जो है वह इस प्रकार से मोबाइल स्क्रीन पे आप लोगों को दिख रहा होगा। तो देखिए ग्लूकोज जो है, ग्लूकोज का आणविक सूत्र क्या होता है, ग्लूकोज का आणविक सूत्र क्या होता है? तो आप लोगों को याद रखना है क्या, C A C six eight twelve O six यानी सी सिक्स सी से सिक्स यानी छः और एच बारह और ओ छः, यही हमारा ग्लूकोज का सूत्र होता है। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल बनता है, बत्तीस नंबर बी बी आई सवाल है, तो इसको याद कर लो, जितना ज़्यादा हो सके याद कर लो। तो अगला सवाल देखिए, उच्च वासीय अम्लों के सोडियम लवण क्या कहलाते हैं? उच्च वासीय अम्लों के सोडियम लवण क्या कहलाते हैं? तो आपको याद रखना है क्या, साबुन। क्या याद रखना है? तो आपको याद रखना है साबुन कहलाता है। तो अगला सवाल को देखिए, अगला सवाल हमारा चौंतीस नंबर होगा। तो देखिए चौंतीस नंबर सवाल क्या है, H माइनस सी एच ओ अभिक्रिया मूलक को क्या कहते हैं? इस प्रकार से हमारा है माइनस सी एच ओ या किस प्रकार का अभिक्रिया होता है? तो आपको याद क्या रखना है, तो याद जो रखना है क्या है, एडिहाइड। एडिहाइड होता है या अभिक्रिया एडिहाइड। राइट आंसर ए होगा। तो अगला सवाल देखिए, अगला सवाल हमारा मोबाइल स्क्रीन पे आ चुका है। तो देखिए आवर्त सारणी के किसी आवर्त में बाएं और दाएं से जाने वाले तत्वों की परमाणु त्रिज्या क्या होगी? यानी कि आवर्त सारणी होती है जो, उसमें आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर किस प्रकार की परमाणु त्रिज्या बनेगी, तो वही आपको बताना है। तो क्या होगा, कमेंट कीजिए आप लोग जल्दी से। तो इसका राइट आंसर घटती है, जब दाएं से बाएं से दाएं हो जाएंगे घटेगी, और वहीं दाएं से हम लोग जब बाएं हो जाएंगे तो बढ़ती है। याद रखना है आप लोगों को। तो चलिए अगला सवाल को देखिए, हमारा अगला सवाल आ चुका है इस प्रकार से। तो देखिए सवाल क्या है, देखिए छत्तीस नंबर, निम्नलिखित तत्वों को उनके अधातु गुण के अनुसार बढ़ते क्रम में सजाएं। <clears throat> तो बताइए तो इसका आंसर क्या होगा, निम्नलिखित तत्वों को उनके अधातु गुण के अनुसार बढ़ते क्रम में सजाइए। तो क्या है, देखिए हमारा ये सब दिया गया है। सबसे पहले देखिए समझना है, ये हमारा दिया गया है, इसको बढ़ते क्रम में सजाना है। तो किस प्रकार से सजाना है वो समझो। देखिए हम पहले सबसे पहले लेंगे किसको, तो हम लेंगे एफ को, ठीक है। इधर समझाते हैं, सबसे पहले लेंगे एफ को, उसके बाद जो हम लेंगे वह किसको लेंगे, बराबर देके हम लेते हैं ओ को, ठीक है। उसके बाद लेते हैं हम सी को, उसके बाद बराबर देके लेते हैं एल आई को, और बराबर देके एक लेते हैं बी ई को यानी बरेलियम को।
इस प्रकार से सजाना है। एफ मतलब लोहा, ऑक्सीजन, कार्बन, लिथियम, बलेलियम, यानी एक दिश से सजाना है, जो सबसे पहले आता है वही। तो इस प्रकार से सजाइएगा तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो सी होगा। इस प्रकार से याद रखना है। तो चलिए अगला सवाल को देख लेते हैं। अगला सवाल काफी महत्वपूर्ण बनता है। देखिए सिलिकॉन क्या है, सिलिकॉन किस प्रकार की धातु है, तो यही आपसे पूछा जा रहा है। तो आपको याद रखना है उपधातु, उपधातु यानी राइट आंसर सी होगा। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में कौन विद्युत ऋणात्मक तत्व है? निम्नलिखित में से किस विद्युत का ऋणात्मक यानी प्लस में आता है तत्व है? तो याद रखना है क्या, तो याद रखना है क्या, तो आपको एन ए यानी कि नाइट्रोजन, एन ए यानी कि नाइट्रोजन जो है उसका विद्युत तत्व जो है प्लस में आता है। तो हमारा राइट आंसर सी होगा। तो अगला सवाल देखिए और कमेंट कीजिए जल्दी से, आप सभी पढ़िए, जितना हो सके उतना आप लोग कमेंट कीजिए। हम बाल बाल बोलते हैं, जितना आप लोग कमेंट कीजिएगा उतना आपका माइंड पढ़ाई में, पढ़ाई में फोकस होगा। तो आप लोग कमेंट कीजिए, बहुत अच्छे आप सभी कमेंट कर रहे हो। अब हम किसी का नाम नहीं लेंगे, दो बार ले चुके हैं, ठीक है ना। तो चलिए, टिहरी बांध का निर्माण किस प्रदेश में किया गया है? टिहरी बांध जो है वह किस देश में है? तो आपको याद क्या रखना है, क्या याद रखना है? तो उत्तराखंड, उत्तराखंड में है, यानी राइट आंसर बी होगा। अगला सवाल देखिए चालीस नंबर, निम्नलिखित में किस धातु से कोलोसिन में डूबे तेल को रखते हैं? यानी कौन सा धातु है जिसे हम लोग किरासन तेल, किरासन तेल का देसी भाषा में कहते हैं, यानी किरोसिन तेल में डुबा कर रखते हैं। तो आपको याद होगा, याद होगा क्या याद होगा? तो याद होगा सोडियम को। सोडियम गैस जो है वह केरोसिन तेल में डुबा कर रखा जाता है। तो चलिए अगला सवाल को देख लेते हैं। अगला सवाल देखिए काफी महत्वपूर्ण बनता है, अपमार्जक से बनाए जाते हैं क्या? अपमार्जक से क्या बनाए जाते हैं? तो आपको याद रखना है उपरोक्त सभी, क्योंकि Surf Excel, shampoo, AG Surf जो है, इजी सर्फ सभी बनाए जाते हैं अपमार्जक से। राइट आंसर हमारा क्या होगा? तो होगा डी, उपरोक्त सभी। क्या? उपरोक्त सभी। तो चलिए अगला सवाल देखिए, ये सवाल है सोल सेल किसका उपयोग होता है? सोल सेल में किसका उपयोग होता है? तो आपको याद रखना है सिलिकॉन का, सिलिकॉन का, यानी राइट आंसर बी होगा। तो चलिए अगला सवाल देखिए तैतालीस नंबर, काफी सभी महत्वपूर्ण सवाल है। यह सभी न्यू मॉडल पेपर पर आधारित है। यह मॉडल पेपर जो है ना बिहार बोर्ड के ऑफिशियल चेयरमैन जो हैं, क्या नाम है? आनंद किशोर, आनंद किशोर जो हैं उन्हीं के द्वारा यह मॉडल पेपर जारी किया गया है, तो याद रखना है आपको। चलिए, निम्नलिखित में किसका, निम्नलिखित में से किसका उपयोग खाना बनाने वाले ईंधन में नहीं होता है? कौन सा गैस है जिसका हम लोग खाना बनाने का उपयोग नहीं करते हैं? तो पहले जाने किसका उपयोग करते हैं, तो एलपीजी गैस का करते हैं, कोयला का करते हैं, बायोगैस का, लेकिन सीएनजी गैस जो है इसका उपयोग हम लोग नहीं करते हैं, यानी कि राइट आंसर हमारा ए हो जाएगा। तो आप लोगों को यही याद रखना है। अगला सवाल देखिए, two C U plus O two बराबर बनता है क्या? टू सी यू ओ बनता है। तो यह किस प्रकार की ऑक्सीजन होगी, किस प्रकार की स, स, समीकरण होगा, यही पूछा जा रहा है। तो आपको याद रखना है जो ना वह ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण हुआ है। जब जुड़ता है किसी भी प्रकार का पदार्थ तो ऑक्सीकरण कहलाता है। राइट आंसर ए होगा। अगला सवाल को देखिए, पैंतालीस नंबर होगा। देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल बनेगा, पढ़िए और आंसर बताइए। निम्नलिखित में कौन सा समीकरण संतुलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण जो है वह संतुलित नहीं है, तो यही आपसे पूछा जा रहा है। तो बताइए जल्दी से आंसर। तो क्या है ये जो है ना बी नंबर, ये हमारा संतुलित इनमें से नहीं है। कैसे नहीं है? तो देखिए क्या दिया है यहाँ, पी बी दिया है, पी बी दिया है, ठीक है ना, और जो दिया है ब्रैकेट में एन ए एन ओ, ठीक है ना, और दिया है थ्री, यहाँ पे दिया है थ्री, यहाँ पे टू दिया है, लेकिन इसमें देखिए इसमें एन ओ में टू ही दिया है, लेकिन यहाँ थ्री से छः होना चाहिए था, है ना, यहाँ, और यहाँ देखिए ऑक्सीजन में भी छः होना चाहिए था, और किसमें, तो इसमें हमारा ओ में भी होना चाहिए था टू, लेकिन नहीं दिया है, यानी गलत तो होगा। तो ए बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्या होगा? तो बी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए अगला सवाल को देखिए, अगला सवाल बढ़ते हैं। आप सभी इसी प्रकार से कमेंट कीजिए। देखिए हमारा सवाल आ गया है। देखिए ये हमारा सवाल है, थोड़ा जूमिंग करते हैं, जूमिंग हो पाएगा या नहीं होगा, अब इतना से ज़्यादा नहीं हो सकता है। चलिए देखिए, उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होता है? उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होता है? तो जल्दी से कमेंट कीजिए। तो क्या होगा? सेवन होता है, seven right answer C B A में मारना है, ठीक है। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में कौन दुर्लभ अम्ल है? निम्नलिखित में कौन दुर्लभ अम्ल है? तो आपको याद रखना है जो ना C H three C O O H जो है यह दुर्लभ अम्ल होता है, आपको सी याद रखना है। तो अगला सवाल देखिए, हमारा अगला सवाल है अड़तालीस नंबर, क्या है? क्रायोलाइट अयस्क है। इनमें से कौन क्रायोलाइट अयस्क है? तो आपको याद रखना है इनमें जो क्रायोलाइट अयस्क जो हमारा हो जाएगा वह है तांबा, यानी कि राइट आंसर ए होगा। अगला सवाल देखिए, पेट्रो पेट पोटेशियम की परमाणु संख्या क्या होगी? पोटेशियम की परमाणु संख्या क्या होगी? तो पोटेशियम की परमाणु संख्या सी होती है, आपको याद रखना है। तो चलिए अगला सवाल को देखिए, पचास नंबर होगा हमारा, फॉर्मिक अम्ल का I U P A C नाम तो है, लेकिन यह किस किस प्रकार का अम्ल है? तो आपको याद जो रखना होगा वह मेथेनोइक अम्ल, मेथोनोइक अम्ल याद रखना होगा। राइट आंसर ये होगा। अगला सवाल, इथाइल एल्कोहल का अनुसूत्र क्या है? इथाइल एल्कोहल का अनुसूत्र क्या होगा? तो आपको याद रखना है C two H five O H हमारा होता है सिथाइल एल्कोहल का सूत्र। तो हमारा राइट आंसर सी होगा। तो अगला सवाल को देखिए, अगला सवाल बावन नंबर होगा। तो देखिए एल्काइन कौन है? एल्काइन सूत्र जो है इनमें से कौन होगा? तो मैं पहले ही बताया हूँ, सटा के हटा के घटा के। तो आपको याद रखना है एल्काइन में सटा कुछ नहीं रहना चाहिए। तो इसका जो हमारा बावन का राइट आंसर होगा ए होगा, क्योंकि सी टू एच टू होता है। देखिए हम सूत्र याद करा देते हैं। एल्केन का <clears throat> जो सूत्र होता है उसमें हमें सटाना होता है, तो सी टू लिख देना है सबसे पहले आपको। देखिए हम समझाइए देते हैं, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे करिए, देखिए हम पहले सटा लिख देते हैं जो लिखा है, ये जो है ना एल्काइन का यही सूत्र हम लिखते हैं। देखिए सी टू एच टू ये हो गया एक, और एक क्या होगा सी टू, यही तीन जगह आपको लिखना है शॉर्ट ट्रिक में याद रखने का। और एक याद रखना है सी टू एच टू। देखिए इतना लिख दिया ना। और देखिए ये एल्काइन का सूत्र होता है, शुरू में एल के एल एल्केन एल्काइन एल्काइन होता है ना, एल्केन एल्काइन एल्कीन होता है। तो इसमें आपको सटाना है, प्लस टू करना है, ठीक है। इसमें <clears throat> कुछ नहीं करना है, देखिए सटा के दो सटा दिए, इसमें घट हटा के यानी कुछ नहीं देना है, और इसमें घटा के माइनस टू देना है। यही हमारा सूत्र हो जाएगा। शॉर्ट में आपको सिर्फ याद रखना है सी टू एच टू, उसके बाद आपको सटा के हटा के घटा के इस प्रकार से याद रखना है, ठीक है। तो ये हमारा एल्केन का सूत्र हुआ, ये एल्काइन का, ये एल्कीन का, इस प्रकार से आप शॉर्ट में याद कर सकते हो। यही आपको अच्छी तरीके से नहीं समझ में आया तो आप इस पर हम एक वीडियो बना चुके हैं। सबसे शुरू में जब हम यूट्यूब चैनल शुरू किए थे तो उसमें जाइएगा, देख लीजिएगा लास्ट में, ठीक है। तो चलिए अगला सवाल को देखिए, चीनी का रासायनिक सूत्र क्या होगा? चीनी का रासायनिक सूत्र क्या होगा? तो आप लोगों को याद क्या रखना है, तो याद रखना है सी बारह एच बाईस वो ओ ग्यारह याद रखना है, ठीक है। अगला सवाल को देखिए, एसिटिलीन में कौन कार्बन कार्बन के बीच सहसंयोजक बंधन की संख्या है? तो आपको क्या याद रखना है? अरे याद रखना है ना बाबू, आपको कुछ नहीं, थ्री याद रखना है, ठीक है, थ्री होता है। तो चलिए अगला सवाल को देखिए। अगला सवाल काफ़ी महत्वपूर्ण बनता है, श्वसन के अध्ययन के लिए उपयोग किए जाने वाले चीज क्या हैं? श्वसन के अध्ययन के लिए उपयोग किए जाने वाले बीज क्या होंगे? तो आपको जो याद रखना है ना, बी हमारा अंकुरित बीज होता है। तो अगला सवाल को देखिए, मानव वृक्क किस प्रकार की प्रणाली का हिस्सा है? तो आप लोगों को याद जो रखना है ना, उत्सर्जन। तो अगला सवाल को देखिए, थोड़ा फास्ट करेंगे, वीडियो ज़्यादा लंबा हो चुका है, तो ठीक है ना, तो हम जल्दी थोड़ा फास्ट करते हैं, आप सभी कमेंट करो। तो देखिए, पौधों में जाइलम निम्न का निम्नांकित में से किसका परिवहन का जिम्मेदारी है? जाइलम जो है वह किस परिवहन को पौधों में लाता है? <clears throat> तो आपको याद रखना है क्या, पानी का। ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल, श्वसन के दौरान कौन सी गैस निकलती है? श्वसन के दौरान कौन सी गैस निकलती है? तो आपको याद रखना है C O two, C O two gas जो है जब आप सांस छोड़ते हैं तो हमारा निकलता है C O two, carbon dioxide gas निकलता है। तो अगला सवाल को देखिए, उनसठ नंबर होगा, फलों के पकने को निम्न में से किसे यांत्रित यांत्रित किया जाता है? फल जब पकता है तो कौन सा गैस हो जो उसको यांत्रित करता है? तो आपको याद क्या रखना होगा, क्या याद रखना होगा बताइए कमेंट बॉक्स में जल्दी से। तो याद रखना है इथिलीन, इथिलीन यानी राइट आंसर सी होगा। अगला सवाल देखिए, यूराइन, यूराइन का वह हिस्सा जहां जानकारी हासिल की जाती है वह क्या कहलाता है? तो आपको याद रखना है तांत्रिक तंत्रिका अंत, तंत्रिका अंत, ठीक है ना, आपको याद रखना है। चलिए <clears throat> अगला सवाल को देखिए, बीस और सवाल बच्चा है, काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है, हम आपका तैयारी करवा रहे हैं, ठीक है। चलिए अगला सवाल को देखिए, निम्नांकित में से कौन आपतन क्या है, आपातकाल का हार्मोन है? निम्न में से कौन आपातकाल का हार्मोन होगा? तो आपको याद रखना है क्या, तो याद रखना है एंड्रीनेलिन, एंड्रीनेलिन यानी राइट आंसर ए होगा। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी अनैच्छिक क्रिया नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी अनैच्छिक क्रिया नहीं है? तो आप लोगों को क्या याद रखना है, सी यानी कि दिल की धड़कन जो है अनैच्छिक क्रिया नहीं होगी। तो चलिए अगला सवाल को देखिए, हमारा बासठ नंबर होगा। तिरसठ नंबर, मानव में गर्भ की अवधि कितने दिनों की होती है? यानी कि जब महिला प्रेगनेंट होती है तो उसके <clears throat> पेट में कितने दिन तक बच्चा रहता है, तो वही पूछा जा रहा है। तो आपको याद रखना है क्या, तो दो सौ सत्तर दिन के लिए, दो सौ सत्तर दिन लगभग नब्बे नौ महीनों के लिए, ठीक है। तो आपको याद रखना है दो सौ सत्तर दिन। तो अगला सवाल को देखिए, गंगा एक्शन प्लान कब शुरू हुआ? गंगा एक्शन प्लान कब शुरू हुआ था? तो आप लोगों को जो याद रखना है ना, वह याद रखना है उन्नीस सौ पचासी, राइट आंसर बी होगा। तो अगला सवाल को देखिए, <coughs> अगला सवाल को देखिए, मुकुलन द्वारा क्या है, मुकुलन द्वारा पढ़िए आप लोग, मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन की, अलैंगिक जनन जो है निम्नांकित में से किसमें होता है? मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन निम्न में से किसमें होता है? तो आप लोगों को याद रखना है क्या, किसमें, या यीस्ट में, अमीबा में, क्या है प्लाज्मोडियम, यानी सभी में होता है। तो आपको याद जो आंसर रखना है ना, वो आपको रखना है डी राइट आंसर। तो चलिए अगला सवाल को देखिए, क्या है, निम्न में से कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र से संबंधित है? कौन सी ऐसी बीमारी है जो श्वसन तंत्र से, श्वसन यानी सांस लेने से संबंधित है, यानी उसका सांस यदि हम ले लें तो हमको भी हो सकता है, तो कौन सा बीमारी होगा? तो ये आपको याद रखना है क्या, टीबी बीमारी जो है और निमोनिया यह सभी सांस से फैलता है, तो आपको बच के रख रहना है। यदि किसी को टीबी का बीमारी हो तो आपको बच के रहना है और निमोनिया उनसे हट के ही रहना है, यानी राइट आंसर हमारा डी होगा। तो चलिए अगला सवाल को देखिए, हमारा क्या है सड़सठ नंबर सवाल है, मनुष्य और अन्य मांसाहारी जीव निम्नलिखित में से किसका पाचन करते हैं, नहीं करते हैं, ठीक है ना। देखिए मनुष्य और मांसाहारी जीव जितने भी है वह किस चीज़ का पाचन नहीं करते हैं, तो आप लोगों को क्या याद रखना है, क्या रखना है, तो सेल्यूलोज, सेल्यूलोज का पाचन नहीं करता है। तो अगला सवाल देखिए, ब्रेन हेमरेज का मुख्य कारण क्या है, यानी पागल हो जाता है व्यक्ति, ब्रेन हेमरेज होने का मुख्य कारण जो है वह क्या होता है, तो आप लोगों को याद रखना है हाइपोटेंशन, ज़्यादा टेंशन होगा तो हमारा ब्रेन जो है फट जाएगा, यानी ब्रेन हेमरेज हो जाएगा। चलिए अगला सवाल को देखिए। अगला सवाल जो है हमारा है उनसठ नंबर, उनहत्तर, निम्न में से परजीवी पादप का उदाहरण क्या है? इनमें से कौन परजीवी पादप का उदाहरण नहीं है, पर, पादप, परा, क्या है, पा, परजीवी पादप का उदाहरण है, तो क्या होगा? तो आप सभी जल्दी से कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर है कश कष्टुकता, कष्टुकता जो है यह परजीवी पादप का उदाहरण है। तो अगला सवाल देखिए, हृदय में रक्त को संपूर्ण शरीर में पंप किया जाता है किसके द्वारा, किसके द्वारा किया जाता है? तो आपको याद रखना है क्या, आंद्रियो द्वारा, आंद्रियो द्वारा, यानी राइट आंसर सी होगा। तो अगला सवाल को देखिए, अब दस ही सवाल बचा है, आप लोगों को जाना नहीं है। एक बार मैं फिर से आप सभी का नाम ले लेते हैं। क्या नाम है इनका? आयशा कुमारी, ललिता कुमारी, अर्चना कुमारी, सोनू कुमार, शुभम कुमार, हर्षित यादव, सन्नी कुमार, गौरव कुमार, रामू कुमार, अरविंद कुमार, राहुल कुमार, विनय कुमार, अभिपाल, अभय कुमार, ओम बाबू, प्रकाश, रोहित और क्या है पिंकी कुमारी और नूर अहमद आलम और राहुल कुमार और प्रिंस कुमार सभी जुड़े हैं। चलिए तो आंसर बताइए सभी बाबू। देखिए हाइड्रा में अलैंगिक जनन की विधि क्या है? हाइड्रा में अलैंगिक जनन की विधि क्या है? तो आपको याद रखना है मुकुलन, मुकुलन राइट आंसर ए होगा। अगला सवाल, जनन संचालित रोग क्या है? जनन के सम, जनन के साथ कौन सा रोग हमें हो सकता है? तो आपको याद रखना है क्या, यह जो रोग है ना एड्स और क्या है फिर सिफिलिस और गैनोलिया, ये सभी लोग जो है या जनन से संबंधित रोग होता है। राइट आंसर आपको डी में मारना है, यानी डी हमारा राइट आंसर होगा इनमें सभी। तो अगला सवाल देखिए, पुष्प का सबसे बाहरी भाग क्या है? पुष्प का सबसे बाहरी भाग क्या होता है? तो आपको याद रखना है बाहम दलपुंज, बाहम दलपुंज, यानी राइट आंसर ए होगा। तो अगला सवाल को देखिए, चौहत्तर नंबर, हमारा चौहत्तर नंबर सवाल है, ब्लड समूह ए में कौन सा एंटीबॉडी होता है? ब्लड ग्रुप ए में किस प्रकार का एंटीबॉडी होता है, यानी हम किस किस को ब्लड ग्रुप हमारा ए है तो हम किस प्रकार के व्यक्ति को दे सकते हैं अपना ब्लड, तो क्या होगा इसका आंसर? तो आपको याद रखना है क्या सी, यानी कि यदि हमारा आपका ब्लड ग्रुप ए है तो आप डोमिनेट कर सकते हो अपना ब्लड, ब्लड ग्रुप ए वाले को, ठीक है ना, तो आपको याद रखना है। तो चलिए अगला सवाल को देखिए, रक्त में ग्लूकोज की मात्रा निम्नलिखित में से कौन को नियंत्रित नहीं करता है? ग्लूकोज की मात्रा जो है वह किसको नियंत्रित नहीं करता है? तो आप लोगों को याद जो रखना है ना, इंसुलिन को नियंत्रित नहीं करता है। राइट आंसर ए होगा। तो अगला सवाल को देखिए, अगला सवाल हमारा छिहत्तर नंबर है, पादप वृद्धि हार्मोन कौन है? इनमें से इनमें से पादप वृद्धि हार्मोन कौन है? तो आप लोगों को याद रखना है जिबरेलियम। जिबरेलियम जो है वह पादप वृद्धि हार्मोन है, तो याद रखना है ए। तो चलिए आज का कुछ ही सवाल और बच्चा है, देख लेते हैं हम लोग। चलिए सतहत्तर नंबर को देखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है सभी। देखिए बताइए पढ़ के, हार्मोन स्रावित होता है, हार्मोन किसमें स्रावित होता है? तो आप लोगों को याद रखना है अंतःस्रावित ग्रंथि से, अंतःस्रावित ग्रंथि यानी राइट आंसर ए होगा। अगला सवाल देखिए, मनुष्य के मुख में कितने जोड़े लाल ग्रंथियां पाई जाती है? जो लाल टपकता है ना मुंह से कभी कभी मिठाई को देखकर, उसी को कहा जाता है। तो कितने प्रकार की लाल ग्रंथियां पाई जाती है? तो आपको याद क्या रखना है? तो याद रखना है तीन प्रकार की होती है। राइट आंसर सी होगा। तो अगला सवाल को देखिए, दो सवाल बचा है, इसका राइट आंसर बता के जाइए। एंड्रोजन क्या है? एंड्रोजन जो है वह क्या है? तो मेल हार्मोन है, male hormone, right answer A होगा। तो आज का लास्ट सवाल है, तो उससे पहले मैं आप सभी से एक विनती करूंगा कि आप सभी पहले वीडियो को लाइक कर दो और जाते जाते अस्सी में से कितना आपका सही पता था ये भी बताना, और किस किस ज़िले से आप लोग जुड़ते हो मेरे क्लास में वो भी बताना, और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर देना। तो ठीक है, चलिए सवाल कर लेते हैं। तो मटर को अपने प्रयोग के लिए किसने चुना था? मटर को अपने प्रयोग के लिए किसने चुना था? तो हमारा राइट आंसर होगा मेंडल ने, मेंडल ने, यानी राइट आंसर ए होगा। तो चलिए दोस्तों, आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा, समझ में आया तो एक प्यारा सा कमेंट करके जाना, वीडियो को लाइक करना, और चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों में भी बताना इस चैनल के बारे में। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप तमाम दोस्तों को बाय बाय।